Hello officers, welcome to our YouTube channel NSC online class. आज हम लोग बैंकिंग का क्लास करने वाले हैं और आज का जो टॉपिक होगा वो होगा डिफरेंट टाइप्स ऑफ एटीएम्स। हमारे देश में कितने टाइप ऑफ एटीएम्स होते हैं और किस तरीके के कार्ड्स जो हैं यूज़ किए जाते हैं उसके बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ATM होता क्या है, इसका फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा भी गया है कि ATM का फुल फॉर्म क्या होता है। सबसे पहले जॉन स्टेफर्ड बैरन, इनके द्वारा जो है ATM का आविष्कार किया गया था, इन्वेंट किया गया था। और पहला जो ATM जो लगाया गया था वो था बार्कलेज बैंक के द्वारा लंदन में, जो कि 27 जून 1967 को लगाया गया था। यानी कि इन्वेंटर कौन थे? जॉन स्टेफर्ड बैरन। और ये जो है बार्कलेज बैंक की तरफ से लंदन में पहला ATM लगाया गया था 27 जून 1967 को। उसी तरीके से अगर इंडिया में देखें तो सबसे पहला जो ATM लाया गया था वो था Hong Kong Shanghai banking corporation यानी एचएसबीसी बैंक के द्वारा। और ये जो है मुंबई, अंधेरी ईस्ट मुंबई महाराष्ट्र में जो है पहला ATM लगाया गया था 1987 में। पहला ATM भारत में कब था? 1987 में, मुंबई महाराष्ट्र में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ट्रेडिशनल का क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा भी गया है। आगे बढ़ते हैं। ATM सबसे पहले तो होता क्या है? ATM is automated teller machine which is a computerised machine which provides the customer of bank the facility of accessing their account for dispensing cash and to carry out other financial non financial transactions without the need to actually visit their bank branch. बहुत ही बहुत ही आसान सा डेफिनेशन है कि ATM होता क्या है। ATM एक ऐसा कंप्यूटराइज्ड मशीन होता है जिसके ज़रिए जो कस्टमर होता है वो अपने अकाउंट को एक्सेस कर सकता है बिना बैंक के ब्रांच में गए हुए। यानी कि वो जो है डिस्पेंसर मशीन यानी ATM के थ्रू वो क्या कर सकता है कि पैसा निकाल सकता है। इसी के साथ साथ बहुत सारे फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस भी वो कर सकता है बिना ब्रांच में जाए। यानी इससे क्या होता है, टाइम और लेबर दोनों ही बच सकते हैं। तो ATM किस काम आता है? ये एक कंप्यूटराइज मशीन है जिसके ज़रिए कस्टमर जो है अपने अकाउंट को एक्सेस कर सकता है बिना बैंक ब्रांच में गए हुए। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि एग्जाम में पूछा भी गया है, तो ये आप लोगों को याद रखना है कि जो भी नॉन बैंकिंग एंटिटी है यानी कि एनबीएफसी है, उसके द्वारा पहला जो वाइट लेवल ATM है वो लगाया गया था कहाँ? थाने महाराष्ट्र मुंबई में, ठीक है। और इसका नाम क्या दिया गया था? इंडी कैश। और इसको बनाने वाली कंपनी थी टाटा कम्युनिकेशन पेमेंट सॉल्यूशन, ठीक है। टाटा कम्युनिकेशन पेमेंट सॉल्यूशन पहला नॉन बैंकिंग एंटिटी जो कि ATM लाया था इंडिया में, टाटा कम्युनिकेशन पेमेंट सॉल्यूशन, और इसका नाम दिया गया था इंडी कैश, ठीक है। और ये कहाँ लाया गया था? मुंबई महाराष्ट्र में, जो कि थाने डिस्ट्रिक्ट में।
नेक्स्ट टॉपिक जो है, ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट जो है वो है ICICI was the first bank to provide mobile ATM. अब ये मोबाइल ATM क्या होता है? तो वैसे ATM जो कि चलते फिरते हों, यानी कि जो भी वैन्स के ऊपर जो भी बड़े-बड़े आउटलेट्स बनाए गए हैं, ठीक है, टेलर मशीन्स को लगाया जाता है, डिस्पेंसर मशीन्स को लगाया जाता है, और जो गांव-गांव घूम के जो है अलग-अलग जगहों पर ATM का काम करते हैं, तो उनको बोला जाता है मोबाइल ATM. और पहला मोबाइल ATM लगाने वाली कंपनी कौन सी थी, बैंक कौन सी थी, आईसीआईसीआई बैंक। नेक्स्ट तीसरा पॉइंट में आते हैं, India first talking ATM. India का पहला टॉकिंग ATM किस बैंक के द्वारा लाया गया था? तो वो था यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा लाया गया था। जो भी विजुअली इम्पेयर्ड यानी कि जो अंधे लोग हैं, ठीक है, उनके लिए ये लाया गया था और अहमदाबाद गुजरात में पहला ATM ऐसा लगवाया गया था यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। चौथा पॉइंट में आते हैं, the National Payment Corporation of India launched India's first rural bank ATM card with rural, uh, regional rural bank in Varanasi. और पहला जो रूरल बैंक ATM कार्ड है वो लाया गया था किसके द्वारा? एनपीसीआई और रीजनल रूरल बैंक्स के द्वारा मिलाकर वाराणसी में पहला ऐसा कार्ड लॉन्च किया गया था। पांचवा पॉइंट है, Andhra Bank was the first to introduce credit card in nine, eighteen nine, nineteen eighty one. ठीक है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है कि आंध्रा बैंक जो है वो कौन सा बैंक है जो पहली बार क्रेडिट कार्ड इंडिया में लॉन्च की थी? तो 1981 में आंध्रा बैंक पहली बार इंडिया में क्रेडिट कार्ड लाई थी। अब आते हैं हम लोग टाइप्स ऑफ कार्ड, किस तरीके के कार्ड्स होते हैं जिसका यूज जो है हम लोग एटीएम्स में करते हैं। सबसे पहला जो होता है वो होता है डेबिट कार्ड। ठीक है, डेबिट कार्ड का काम क्यों, क्या होता है? Debit card is that when a card holder makes a purchase, funds are withdrawn directly from their, uh, either the card holder's bank account और from the remaining balance on card. Debit card क्या होता है, जब भी कोई भी सामान खरीदता है कस्टमर, उसके लिए वो डेबिट कार्ड का इस्तेमाल करता है, जिसके ज़रिए क्या होता है कि जो भी पैसा है वो डायरेक्टली उसके अकाउंट से कट के जो है जो भी मर्चेंट है उसके पास चला जाता है, या तो फिर उसके कार्ड में जो भी बैलेंस है उससे चला जाता है, या फिर उसके अकाउंट से चला जाता है। तो ये होता है डेबिट कार्ड। फिर आता है ATM card. An ATM card is an card that can be used in ATM for transaction such as deposit, cash withdrawal, con-, uh, obtaining account information and other types of transactions often through interbank network. ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हम लोग हमेशा इसमें कंफ्यूज होते हैं। डेबिट कार्ड और ATM कार्ड में यही अंतर होता है। डेबिट कार्ड क्या होता है, आजकल जो भी कार्ड्स आते हैं वो डेबिट, डेबिट कम ATM कार्ड्स होते हैं, यानी कि उसका इस्तेमाल हम लोग ATM में जाके पैसा निकालने के लिए भी कर सकते हैं और मार्केटिंग के लिए जाके हम लोग पीओएस मशीन में भी कर सकते हैं। लेकिन जो ATM कार्ड होता है उसका इस्तेमाल हम लोग पीओएस मशीन में नहीं कर सकते। हम लोग जाके कहीं भी उससे ऑनलाइन ट्रांजैक्शन से प-, अ, मतलब कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते।
उसका काम क्या है, सिर्फ ATM के ज़रिए पैसा निकालना, ट्रांजैक्शन देखना, ठीक है, अकाउंट इंफॉर्मेशन लेना, डिपॉजिट करना, यही सब जो है ATM कार्ड का काम है। लेकिन डेबिट कार्ड क्या करता है, दोनों काम करता है। वो ATM में जाकर डिपॉजिट वगैरह करने का भी काम कर सकता है और उसके ज़रिए हम लोग बाहर कुछ भी परचेज भी कर सकते हैं। तो यही दोनों में डिफरेंस होता है। आजकल जो भी अ, मतलब कि कार्ड्स आते हैं वो डेबिट कम ATM कार्ड होते हैं, यानी कि दोनों फैसिलिटीज़ उसमें रहते हैं। इससे पहले जो शुरुआत में आए, आया करते थे वो सिर्फ ATM कार्ड हुआ करते थे, जो कि सिर्फ ATM मशीन से पैसा निकालने के लिए काम आते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर आता है स्मार्ट कार्ड। स्मार्ट कार्ड क्या है आप लोगों को पता है। Smart card is a plastic card about the size of credit card with an embedded microchip that can be loaded with data. ठीक है, ये बहुत ही आसान सा था। स्मार्ट कार्ड क्या होता है कि वैसे कार्ड जिसमें कि माइक्रोचिप लगा हो, आप लोग देखते होंगे आपका जो आजकल नया ATM आता है सारे के सारे में माइक्रोचिप लगा होता है, ये मैंडेटरी हो चुका है। तो ये इसीलिए होता है क्योंकि वो स्मार्ट कार्ड है, उसके ज़रिए जो है उस चिप में आपका पूरा इन्फॉर्मेशन सब कुछ जो है डेटा आपका एम्बेडेड होता है, डेटा आपका उसमें स्टोर्ड रहता है। तो उसी को बोलते हैं। जिस भी कार्ड में, चाहे वो मेट्रो कार्ड भी हो सकता है, आजकल जो मेट्रो कार्ड आते हैं उसमें भी जो है एक माइक्रोचिप लगा होता है जिसमें कि आपका डिटेल होता है, आपका बैलेंस उसमें होता है। तो उस तरीके के कार्ड जिसमें माइक्रोचिप लगा होता है उसको हम लोग बोलते हैं क्या, स्मार्ट कार्ड। फिर आता है credit card. Credit card is that the issuer of the card creates a line of credit for the card holder on which the card holder can draw for payment to a merchant in making purchase or as cash advance to the card holder. ठीक है, यहाँ पर क्रेडिट कार्ड क्या होता है कि क्रेडिट कार्ड एक ऐसा कार्ड होता है जिसको कि बैंक के द्वारा इशू किया जाता है किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल को, जिसमें से जो पर्टिकुलर इंडिविजुअल है वो अपने अकाउंट को छोड़कर, ठीक है, एक लाइन ऑफ क्रेडिट यानी एक लोन की तरह जो है उस कार्ड का इस्तेमाल कर सकता है। यानी वो कहीं भी जो है म-, खरीदारी कर सकता है, उसके बदले उसे जो जितना भी अमाउंट है वो लोन के हिसाब से, ठीक है, एडवांस के हिसाब से बैंक के पास चला जाएगा, बैंक उससे बाद में वसूल करेगी। यानी आपके अकाउंट में पैसे होने की ज़रूरत नहीं है, आपके पास अगर क्रेडिट कार्ड है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको बाद में बैंक को वो इंटरेस्ट के साथ पैसा चुकाना पड़ता है। तो क्रेडिट कार्ड का काम क्या है, क्रेडिट कार्ड किसी भी अकाउंट से लिंक नहीं होता, मतलब कि उसमें बैलेंस नहीं होता, लेकिन डेबिट कार्ड में बैलेंस होता है। क्रेडिट कार्ड में क्या होता है, क्रेडिट कार्ड में बैलेंस नहीं होता, उसको बाद में चुकाना पड़ता है, वो जो है पोस्ट पेड है। लेकिन क्या होता है, जो डेबिट कार्ड होता है वो प्रीपेड होता है, यानी पहले पैसा आपके अकाउंट में होना चाहिए तभी आप खरीदारी कर सकते हो। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब आते हैं हम लोग types of ATM in India. ठीक है, कितने टाइप ऑफ ATMs होते हैं हमारे देश में। सबसे पहले जो आता है वो होता है white label ATM. White label ATM क्या होता है, These ATMs are set up and owned by non-banking financial con- companies and offer all the services are known as white label ATM. ऐसे ATMs जो कि NBFCs के द्वारा चलाए जाते हैं और जो कि सारे काम करते हैं। नॉर्मल ATM जो करता है, यानी कि आपको बैलेंस इंक्वायरी, आपको कैश विड्रॉवल, ठीक है, ये सारे फैसिलिटीज़ वो भी देते हैं। इसके लिए एक्स्ट्रा वो चार्ज करते हैं। तो जो एन बी एफ सीज इन ATMs को चलाते हैं तो उनको बोला जाता है वाइट लेवल ATM. जैसे कि हम लोग अभी पढ़े थे ना इंडी कैश, ठीक है, ये क्या था? ये सबसे पहला वाइट लेवल ATM था हमारे देश में, जो कि कहाँ लगाया गया था? ये लगाया गया था थाने डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में, ठीक है, टाटा के द्वारा। येलो लेवल ATM, ठीक है, the ATM are mainly installed to provide for e commerce facility. E commerce facility के लिए जिन ATMs को बनाया जाता है, ठीक है, उनको बोला गया है येलो लेवल ATMs। जो ई कॉमर्स फैसिलिटीज प्रोवाइड करती हैं वैसे ATMs क्या होते हैं? येलो लेवल ATM। जैसे कि बिटकॉइन वगैरह में ट्रांजैक्शन आप कर रहे हैं, वो क्या है, एक तरीके का ई कॉमर्स हुआ। उसी तरीके से आप जो है ऑनलाइन परचेज वगैरह करते हैं, उसके लिए जो भी ATMs वगैरह होते हैं, स्पेशलाइज्ड ATMs होते हैं, उनको बोला जाता है येलो लेवल ATM। नेक्स्ट आते हैं हम लोग ब्राउन लेवल ATM में। ब्राउन लेवल ATM क्या होता है? These ATMs are not owned by banks, instead they are taken on lease to provide services to the customer. ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछता है और बहुत ही डिफिकल्ट है, ये इंटरव्यू में पूछता है। ब्राउन लेवल क्या होता है? जो पब्लिक, प्राइवेट पब, प्राइवेट इंडिविजुअल है, उनके द्वारा जो भी ATMs को जो है वो स्पॉन्सर किया जाता है, उनके द्वारा लीज पर जो है ATMs दिए जाते हैं बैंकों को, उनको बोला जाता है brown level ATM. For example, जैसे मेरा कोई जो मेरा पास जो है जगह है, हम वहाँ पर एक ATM बनाए, ATM का सारा मशीनरी खरीदे, फिर बाद में किसी बैंक को, यानी मान लीजिए SBI के पास जाकर हम उस ATM को SBI को काम करने के लिए लीज पे दे दिए, तो वहाँ बोर्ड जो है वो SBI का लगेगा, लेकिन वो क्या है, वो प्राइवेट ATM है, वो उसका ऑनर कोई और है, लेकिन लीज पे दिया हुआ है SBI को, SBI उसको यूज़ करता है, बदले में रेंट देता है। तो ये होता है ब्राउन लेवल ATM। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Orange level ATM, this ATMs are used in share transaction. Orange level ATM का इस्तेमाल हम लोग क्या करते हैं, शेयर ट्रांजैक्शन के लिए करते हैं, उनको हम लोग ऑरेंज लेवल बोलते हैं। फिर होता है पिंक लेवल, जो all women, all women ATM होता है, जिस जो कि महिलाओं के लिए खास करके बनाया जाता है, वो होता है पिंक लेवल ATM। ये मेट्रो सिटीज़ में होते हैं, ठीक है। फिर होता है ग्रीन लेवल ATM, जो भी एग्रीकल्चरल पर्पस के लिए, एग्रीकल्चरल ट्रांजैक्शंस के लिए जो भी ATMs बनाए जाते हैं, उनको बोला जाता है green level ATM. On site ATM, ये बहुत कॉमन है, एग्जाम में बार बार आया है। ATM, the ATMs are inside the bank compound and hence are known as on site ATM. ऐसे ATM जो कि बैंक के ब्रांच के साथ साथ लगे होते हैं, बैंक के ब्रांच के बिल्कुल एडजेसेंट में होते हैं या फिर बैंक के ब्रांच के अंदर होते हैं, उनको बोला जाता है ऑन साइट ATM, यानी बैंक से सटा हुआ, ठीक है, ऑन साइट ATM।
इसी तरीके से फिर होता है ऑफ साइट ATM. वैसे एटीएम्स जो कि बैंक ब्रांच से थोड़ी दूर पे जो है बने होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल बैंक आपका जो है इस जगह पर है और लेकिन आपका ATM जो है यहाँ से दो किलोमीटर दूर है, तो उस तरीके के एटीएम्स को बोलते हैं ऑफ साइट एटीएम्स। फिर आता है मोबाइल ATM. ये तो हम लोग एक बार पढ़ चुके हैं कि ऐसे एटीएम्स जो कि चलते फिरते हो, ठीक है, जो व्हीकल्स में हो, एटीएम्स ऑन व्हील भी हम लोग बोलते हैं, सॉरी एटीएम्स ऑन व्हील भी इसको हम लोग बोलते हैं। जो चलते फिरते एटीएम्स होते हैं उनको मोबाइल ATM बोला जाता है। फिर होता है work site ATM. Work site ATM क्या होता है? वैसे ATM जो कि किसी स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन में अंदर में, यानी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर में उनको इंस्टॉल किया जाता है उस ऑर्गेनाइजेशन के सिर्फ एम्प्लॉयज़ के लिए। जैसे मान लीजिए कि कोई बहुत ही बड़ा सा प्लांट है, जैसे कि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इसके अंदर में, ठीक है, प्लांट के अंदर में भी ATM है, तो वो ATM किसके लिए है? वो प-, आम पब्लिक के लिए नहीं है, सिर्फ सेल के एम्प्लॉयज़ के लिए है। तो उस तरीके के जो एटीएम्स होते हैं उनको क्या बोला जाता है? वर्क साइट ATM, क्योंकि वो किसी ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉयज़ के लिए खास करके बने हैं। नेक्स्ट आते हैं हम लोग ऑनलाइन ATM. ऑनलाइन ATM क्या होता है? वैसे ATMs, ATMs are connected to the bank database. वैसे ATM जो कि बैंक के डेटाबेस से डायरेक्टली कनेक्टेड होते हैं और real time transaction online bank को शो करते हैं। यानी कि ऐसे ATM जो डायरेक्टली बैंक के बैंक से लिंक होते हैं और कितना अमाउंट है उसमें, कौन ट्रांजैक्शन किया, कितना ट्रांजैक्शन हो रहा है, ये सारा का सारा डिटेल बैंक में जो है रियल टाइम यानी तुरंत तुरंत पहुंचते रहता है, तो उनको बोला जाता है ऑनलाइन ATM. उसी तरीके से होता है ऑफलाइन ATM. ऑफलाइन ATM वैसे एटीएम्स जो कि बैंक से कनेक्टेड नहीं होते, ठीक है, इनके, इनको जो है पता करने के लिए, यानी कि इसमें कितना कैश है, इसका क्या पोजीशन है, बैंक जो ATM है वो सही है कि नहीं, इसके लिए बैंक अथॉरिटी को, ऑफिशियल्स को जाना पड़ता है उस ATM में, वहाँ पर डेटा को, अ, डेटा को जो है निकालने के लिए। लेकिन ऑनलाइन में क्या होता है, डेटा तुरंत उनके पास खुद पहुंच जाता है, सारे के सारे जो हैं सर्वर से कनेक्टेड होते हैं, लेकिन ऑफलाइन में सर्वर से कनेक्टेड नहीं होते, ठीक है। इसमें कुछ एक और डिफरेंस भी है। इसमें क्या है, जो ऑनलाइन एटीएम्स होते हैं ना, उनका जो लिमिट होता है विड्रॉल लिमिट, वो ज़्यादा होता है। वहीं ऑफलाइन जो एटीएम्स होते हैं उनका विड्रॉल लिमिट कम होता है, और इसका विड्रॉल लिमिट कम होता है और इसमें जो करंट बैलेंस है उनका, उसका डिटेल बैंक के पास जल्दी नहीं होता। चलिए, यहाँ तक आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये सारा का सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ATM से रिलेटेड, और इसी तरीके के और वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। Thank you.